हाय फ्रेंड्स, आज साल का आखिरी दिन है, तो सबसे पहले तो मेरी तरफ से आप सबको हैप्पी न्यू ईयर। जब ये वीडियो अपलोड होगी तो यूके में बारह बज चुके होंगे, पाकिस्तान में तो पहले ही न्यू ईयर स्टार्ट हो चुका है और इंडिया में भी हो चुका होगा, बल्कि आधी दुनिया में हो चुका होगा। तो मेरी तरफ से आप सबको बहुत बहुत नया साल मुबारक हो। अल्लाह करे आने वाला नया साल हम सब के लिए खुशियाँ लेके आए, आमीन। इस वक्त मैं सूप बना रही हूँ और मीट और सब्जियों का सूप बना रही हूँ, जो कि बहुत मज़े का बना था। यहाँ तक कि मैंने इसमें कोई काली मिर्चें वगैरह भी नहीं डाली थी, कोई सॉस वगैरह भी नहीं डाली थी, मगर फिर भी टेस्ट में कोई कमी नहीं थी और बहुत लजीज था और खा के मज़ा आ गया था। अच्छा, ये सूप वगैरह जो होते हैं मुझे बहुत कंफर्टिंग लगते हैं और ख़ास तौर पे सूप बनाते वक्त जब उनसे धुआं उठता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत सूदिंग सूदिंग सा लगता है, कंफर्टिंग सा लगता है। आ, पता नहीं क्यों, शायद बहुत होमली फील देता है, शायद इसलिए। तो फिर सूप बनाने के बाद मैंने बाहर जाना था और थोड़ी सी चीज़ें लेके आनी थी, तो मैंने सोचा चले आ, आपको भी अपने साथ बाहर लेके चलती हूँ। आज मुझे थोड़ा नज़ला सा हो रहा है और अचानक ही स्टार्ट हो गया। रात को तो मैं ठीक ठाक सोई थी, लेकिन सुबह में उठी तो मुझे शदीद किस्म का नज़ला ज़ुकाम हुआ हुआ था। मेरे ख़्याल में आजकल हम हीटिंग बंद करके सोते हैं, क्योंकि पहले दिन रात लगी रहती थी हीटिंग, तो बहुत गर्म हो जाता था और स्किन, गला वगैरह बहुत ड्राई हो जाता था। तो फिर हमने सोचा कि हम ऐसा करते हैं कि रात को हीटर बंद करके सोया करें, तो हम फिर हीटिंग बंद कर देते हैं और शायद इस वजह से रात को ठंड वगैरह लग गई कि सुबह उठी तो बहुत फ्लू हो रहा था। तो उम्मीद यही करती हूँ कि शाम तक ठीक हो जाएगा या एक दो दिन तक ठीक हो जाएगा। मैं याद करने की कोशिश कर रही थी कि जब हम छोटे होते थे, स्कूल में पढ़ते थे, तो नया साल आया करता था तो हम लोग कैसे मनाया करते थे, लेकिन मुझे बिल्कुल याद नहीं आ रहा और मुझे हैरत हो रही है कि मुझे क्यों याद नहीं आ रहा। एक भी मुझे ऐसा मौका याद नहीं आ रहा कि हमने बचपन में नया साल मनाया हो तो कैसे मनाया हो।
मेरे ख़्याल में उसकी वजह ये है कि बचपन में इन दिनों स्कूल की छुट्टियाँ हुआ करती थी सर्दियों की, तो हम उसी में इतने खुश होते थे, इतने मगन होते थे कि नया साल मनाने का हमें याद ही नहीं रहता था। हम अपनी दुनिया में मगन होते थे। जब हम छोटे होते हैं तो हमारी अपनी सी मासूम सी प्यारी सी खुशबाश दुनिया होती है और क्योंकि हमें रियल दुनिया का कुछ पता नहीं होता तो हम अपनी उसी दुनिया में मगन रहते हैं। हमें कुछ पता नहीं होता दुनिया में क्या हो रहा है, कैसे हालात हैं और क्या आगे होने वाला है। हमें किसी तरीके के गम परेशानी नहीं होती। हाँ, एक दफ़ा बचपन में मुझे परेशानी का सामना ज़रूर करना पड़ा था। हमारे मैट्रिक के इम्तिहान हो रहे थे और एक पुराना सा स्कूल था जहाँ हमारा सेंटर पड़ा था और हमें पेपर देने के लिए जाना था। मेरे ख़्याल में पाकिस्तान स्टडीज़ का पेपर था। तो वो खंडहरनुमा स्कूल था, पता नहीं क्यों उसे चूज़ किया गया था। तो हम सारी लड़कियाँ पेपर देने में मगन थी, तो मैंने अचानक नोटिस किया कि टीचर ने अपने पैर ऊपर करके रख लिए हैं कुर्सी पे और सब लड़कियों ने भी रख लिए और सारे चीख रहे हैं। लेकिन मैं पेपर देने में इतनी मगन थी, मुझ पे इतना प्रेशर था, मैं कह रही थी कि कहीं मैं भूल ना जाऊँ, फ़ौरन फ़ौरन मैं लिख दूँ। तो मुझे ना समझ आई और ना मैंने ये जानने की कोशिश की कि सारे चीखो पुकार क्यों कर रहे हैं और अपनी टांगें और पैर वगैरह ऊपर क्यों रख लिए हैं कुर्सी पे। फिर अचानक मैंने देखा कि टीचर मेरी तरफ भागती हुई आई और फिर मैंने देखा तो मेरे पाँव के करीब एक छोटा-सा सांप का बच्चा था, वो जा रहा था और टीचर ने उसको मारा और उसके बाद जो मुझे डाँट पड़ी है, जो मुझे डाँट पड़ी है, मैं आपको बता नहीं सकती। लेकिन एक तरीके से टीचर ने मेरी जान बचा ली। अ, पता नहीं उसका इरादा था सांप का मुझे काटने का कि नहीं था। वो ऐसे ही जा रहा था बेचारा, अपनी दुनिया में मगन था और उसको ऐसे ही मार दिया गया। खैर <laughs> ये वाक़या जब मुझे याद आता है मुझे बहुत हँसी आती है। तो आज क्योंकि मौसम बहुत खुशगवार हो रहा था तो मैं फ्रेश एयर के लिए थोड़ी बाहर आ गई। फिर मैंने सोचा ठंडे ठंडे मौसम में गरम गरम चाय पीने का अपना ही एक मज़ा है, तो क्यों ना बाहर से चाय ली जाए। तो फिर मैं चाय वाला में आ गई थी और वहाँ से मैंने कड़क चाय ली थी और चाय बहुत मज़े की थी, गरम थी और मीठी मीठी थी। तो फिर हमने कार ही में बैठ के चाय पी थी क्योंकि अंदर बैठ के हम नहीं, होटल में बैठ के हम नहीं पीना चाहते थे। तो उसके बाद फिर हमने जो काम था वो किया, फिर घर आके थे और फिर आके मैंने घर के काम वगैरह निपटाए थे।
तो अभी वीडियो का एंड है, तो आखिर में ये कहना चाहती हूँ कि जल्द ही नया साल शुरू हो जाएगा और मेरा ये साल तो बहुत ही परेशानियों में गुज़रा है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आने वाला नया साल हम सब के लिए अच्छा साबित होगा। कहते हैं ना कि वक्त हर ज़ख्म का मरहम होता है, मगर ज़िंदगी में कुछ पल ऐसे भी आते हैं जिन्हें चाह कर भी हम अपनी याददाश्त से मिटा नहीं सकते। और वैसे भी ज़िंदगी बहुत मुख्तसर सी है, समझ आते आते गुज़र जाती है। तो आज की वीडियो बस यहीं तक थी। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। फिर जल्दी मुलाकात होगी किसी नई वीडियो के साथ। फ़िलहाल के लिए मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़।